तो गाइस यार ये है एक फ्रूट और इस फ्रूट को मैंने मार्केट से ख़रीदा है। और गाइस यार ये जो फ्रूट है ये है पपाया, यानी कि पपीता। देखो है ना मस्त, बिल्कुल पका हुआ, एकदम शानदार। <laughs> जब भी कोई ख़रीदता है तो वो ऐसा ही कोई फ्रूट ख़रीदता है, ठीक है। आप लोग भी इसी तरीके से ख़रीदते होगे। लेकिन गाइस क्या कभी आपने सोचा है कि आप जो मार्केट से फ्रूट ख़रीदते हैं वो एक्चुअली के अंदर पेड़ से कब तोड़ा गया था, या फिर क्या ये जो फ्रूट है या फिर वो जो फ्रूट होता है उसे पका हुआ पेड़ से तोड़ा जाता है, या फिर पेड़ से उसे कच्चा ही तोड़ लिया जाता है और फिर कच्चे को ही मतलब दवाइयों से या फिर इंजेक्शन से या फिर किसी केमिकल प्रक्रिया के द्वारा पकाया जाता है और फिर बेचा जाता है, या फिर जो पेड़ से अपन फल तोड़ते हैं सीधा डायरेक्टली वो, और या फिर अपन मार्केट से जो फल खरीदते हैं वो, इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है, क्या डिफरेंस होता है? तो गाइस यार आज की इस वीडियो के अंदर अपन एक सिंपल सा एक्सपेरिमेंट करेंगे। हमारे पास ये एक नॉर्मल सा फ्रूट है जिसे हमने मार्केट से खरीदा है, और एक फ्रूट वो होगा जिसे हम सीधे ही पेड़ से तोड़ेंगे। फिर इन दोनों फ्रूट्स को अपन काटेंगे, इनका टेस्ट करेंगे और फिर इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है उसे पता लगाने की कोशिश करेंगे। चलो शुरू करते हैं। तो गाइज़ ये रहा हमारा छोटा सा मिनी बाग। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर हमने काफ़ी सारे पपीते लगा रखे हैं, काफ़ी बड़े बड़े पेड़ है, ठीक है। अभी देखो ये रही, वैसे तो हम तोड़ के खा जाते हैं, लेकिन वो वाली देखो, वो वाली जो पपीता है अभी वो पक गई है। तो चलो उसे तोड़ते हैं। एक बार इसे देखो, एक बार उसे देखो। ये साइज में थोड़ी सी बड़ी है लेकिन वो छोटी है, लेकिन वो पेड़ पे ही पक गई है। पहले उसे तोड़ते हैं। तो सीढ़ी लगानी पड़ेगी, लगाओ। तो गाइस पपीते का एग्जाम्पल मैं आपको इसीलिए दे रहा हूँ क्योंकि यही एक ऐसा पेड़ है जिसे कभी भी कहीं पे भी किसी भी जगह पे लगाया जा सकता है और ये किसी भी एनवायरनमेंट के अंदर ग्रो हो जाता है और आपको फल देता है, ठीक है। इसीलिए रवि चढ़, गिर मत जाइयो। रवि को इसलिए चढ़ा रहे क्योंकि रवि के अंदर वजन कम है। <laughs> वैसे तो सीढ़ी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, आ, एक लकड़ी टाइप का कुछ जुगाड़ बनाया हुआ होता है, उससे अपन तोड़ लेते हैं। तोड़ ले। गाइस आप देख सकते हैं कि अभी भी वो पूरी पक्की नहीं है, रवि को तोड़ने के लिए काफी ज्यादा दिक्कत करनी पड़ रही है। ये देखो, जल्दी दे जल्दी दे। गाइस ये देखो, ये अभी इसे हमने बिल्कुल फ्रेश पेड़ से तोड़ा है, ठीक है। ला रवि इसको पकड़, देखो इस पे कोई भी दाग नहीं है, बिल्कुल ओरिजिनल कलर, स्मेल भी काफ़ी बढ़िया है। अभी इसे देखो, इसका कलर देखो, ये देखो फर्क देख रहे हो गाइस, घुमाइए चारों तरफ, ये देखो ऑरेंज येलो। गाइस बारिश भी आ रही है, यहाँ पे एक छोटा सा और है, ये भी पक रहा है, इसको भी तोड़ लेते हैं, ठीक है। ये देखो इधर, ये पूरा नहीं पका है लेकिन फिर भी तोड़ लेते हैं, ठीक है। रवि तोड़, ये ला ला इधर दे, ये वाले इधर दे।
अरे सारी
तेज तो नहीं कह सकते लेकिन बारिश आ रही है। <laughs> कैमरे वाटरप्रूफ नहीं है हमारी मेन दिक्कत ये है। चलो तोड़ो।
लचीले यार पेड़ काफ़ी।
नहीं ये इससे भी मोटे हो जाते हैं इसके तने। वो डिपेंड करता है कि आप कौन सी प्रजाति का पेड़ लगा रहे हो। बाकी पपीते जो होते हैं इससे भी मोटे मोटे होते हैं इतने बड़े बड़े। पहले हमारे एक पेड़ था गाइस उसका इतने बड़े बड़े पपीते लगते थे उसके। ये वाले नहीं अरे पकी भी तोड़ना हाँ।
ये वाले ये वाले।
ये देखो ये देखो।
छोटा सा ये
अभी ये देखो ये पूरी नहीं पकी ये देखो ऊपर से ही हरी हरी है। ये देखो हरी हरी है और यहाँ यहाँ से धीरे धीरे पकना स्टार्ट हो रही है। तो ये अध पकी है आधी पकी है और ये भी पूरी नहीं पकी है क्या? ये पूरी तब पकती जब ये पक जाती तो अपने आप ही पेड़ से टूट के नीचे गिर जाती और फिर अपन इसे खा सकते थे। लेकिन मैंने आपको दिखाने के लिए डायरेक्ट पेड़ से तोड़ा, वरना आप यकीन नहीं करते ना इसलिए। तो चलो इन तीनों को काटते हैं और फिर तीनों को आपस के अंदर कंपेयर करते हैं और फिर देखते हैं कि <laughs> दूध का दूध नहीं, पपीते का पपीता और पपीते का पानी, पपीते का बीज, जो भी है समझ लो यार। चलो चलते हैं, आ जाओ। इधर और है क्या?
वो वो तो खराब है खा गया। ये।
बस ठीक है, चलो आ जाओ।
A few moments later.
तो गाइस अब एक बात बताऊँ सच्ची सच्ची, बिल्कुल सच्ची सच्ची, जब मैं मार्केट गया था तब मैंने वहाँ पे जितने भी पपीता थे उनमें से जो मुझे सबसे ज़्यादा फ्रेश लगा उसे मैंने ख़रीदा। और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा फ्रेश लग रहा था, काफ़ी ज़्यादा सही, बिल्कुल एक नंबर, सिर्फ तब तक जब तक कि मैंने इसे नहीं देखा। गाइस यकीन मानो जैसे ही मैंने इसे देखा ना मुझे ये अजीब सा लगने लग गया। मुझे लगा यार कि एक बार इसे देखो, आप खुद ही देख लो यार, मैं क्या बोलूँ। देखो देखो ये है जिसे कि हमने आपकी आंखों के सामने पेड़ से तोड़ा है और ये है जिसे हमने बाजार से खरीदा है। तो गाइस यार पहला जो डिफरेंस है वो तो सीधा सीधा क्लियरली ही आप आंखों से ही देख सकते हैं। देखो यार ये कितना ज़्यादा खूबसूरत है, मतलब एक भी दाग धब्बा इसके ऊपर कहीं पर भी नहीं है। जबकि इसे देखो जगह जगह पर इसके ऊपर दाग लगे हुए हैं और जगह जगह से ये डैमेज हो रखा है। और ये देखो ये है, ये भी आपके सामने ही तोड़ा था हमने। ये है देखो ये पक रहा है, पूरा नहीं पका है, ये पक रहा है, ये काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है, ऊपर से ये ग्रीन है। तो इससे भी पहले की स्टेज के अंदर इन फ्रूट्स को पेड़ से तोड़ लिया जाता है, इतना भी नहीं पकने दिया जाता है, उससे पहले ही तोड़ लिया जाता है, फिर लपेट दिया जाता है पेपर्स के अंदर, फिर इन्हें आर्टिफिशियल तौर पे पकाया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करते हैं, जो अपन बाज़ार से लेके आए हैं उसे काटते हैं और उसे अंदर से दिखाते हैं कि वो किस तरीके की है। ठीक है, तो मैं सीधा ही इसे यहाँ से काट देता हूँ। देखो गाइज ये पपीता है जो कि मैं बाज़ार से लाया हूँ। <laughs> पता है हुआ क्या इसके अंदर, जहाँ तक मेरी नॉलेज कहती है, देखो ये पपीता, ये वाला जो हिस्सा है ना, ये पेड़ पे ही पक रहा था हल्का हल्का सा, फिर इसे तोड़ लिया गया तो अंदर से ये पूरा नहीं पक पाया, ठीक है, ये पूरी तरीके से नहीं पक पाया और इसका जो ऊपर की स्किन है वो बस इस तरीके से चेंज हो गई कि ये जैसे कि पक गया हो। तो गाइस देखो ये है अंदर से, ये देख लो, टेस्ट बाद में करेंगे, पहले उसको भी काट लेते हैं। इसके अंदर बीज है, चलो इसके अंदर बीज तो है, बाकी यार बहुत सारे पपीते तो ऐसे होते हैं जिनके अंदर आजकल बीज ही नहीं आते। अब मैं इसको काटता हूँ, देखो ये कच्चा है, है ना, ये कच्चा है। कच्चे की निशानी ये है कि जैसे ही इसके ऊपर ना ये लगा नाइफ, इसके अंदर से दूध निकल रहा है, देखो इसका मतलब कि ये अभी कच्चा है। सिर्फ येलो पड़ने से मतलब नहीं है, अगर दूध निकल रहा है तो इसका मतलब ये कच्चा है, ठीक है। हाँ देख लो, ठीक है, ये है पेड़ से तोड़ा हुआ, कलर देखो इसका, और एक बार इसे देखो, अरे खाने का मन नहीं करेगा आपका <laughs> क्योंकि मैं कंपेयर कर रहा हूँ इसीलिए मुझे पता पड़ रहा है, वरना तो बस ऐसे खरीद के खा जाते थे, ठीक है। ये देखो कलर देखो इसका, ये है पका हुआ रेड, और ये देखो ये बस हल्का हल्का सा यहाँ से पकने की कोशिश कर रहा है, पका भी नहीं है, येलो हो रखा है। तो ये फर्क है गाइस, जबकि ये तो कच्चा है अभी यार, सोचो और पकता पेड़ पे तो कितना प्यारा लगता, ठीक है। इसे भी रख देते हैं साइड के अंदर और अब काटते हैं इसे। भाई इसे काटते ही है ना इस रूम के अंदर पपीते की पपीते की स्मेल हो गई, जबकि इसके अंदर से तो कोई स्मेल नहीं, यानी कि खुशबू हो गई, इसके अंदर से कोई खुशबू नहीं आ रही थी। ये भी पूरा नहीं पका हुआ है, पूरा पका हुआ इसे अपन तब कहते हैं जब ये पेड़ से सीधा ही खुद ब खुद नेचुरली टूट के नीचे गिर जाता, तब कहते। हमने इसे थोड़ा सा वक्त से पहले तोड़ दिया है आपको विश्वास दिलाने के लिए, तो चलो इसे काटते हैं। इसे देखो क्या अभी इसके अंदर और इसके अंदर थोड़ा सा डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है कि ये मे भी अलग ब्रीड का है और ये मे भी थोड़ा सा अलग प्रजाति का है। देखो इसके बीज देखो और इसके बीज देखो, ठीक है, ठीक है। और अभी देखो ये बिल्कुल पूरी तरीके से चारों तरफ से एक जैसा पका हुआ है, यहाँ से भी इसका कलर एक जैसा है, यहाँ से भी कलर है, और अंदर से देखो कितना ज़्यादा खूबसूरत और प्यारा है, ठीक है। अभी ये मत देखना कि ये पका हुआ नहीं है, ये अभी पका हुआ नहीं है, ठीक है। और ये रेड इसलिए क्योंकि इसका थोड़ा सा जो प्रजाति है वो अलग है। अभी देखो दोनों में डिफरेंस देख लो, ठीक है। तो चलो अब टेस्ट करके देखते हैं, ठीक है। तो <laughs> टेस्ट करके देखते हैं, टेस्ट के अंदर पता पड़ेगा, ठीक है। एक इसकी निकाल लेते हैं। अरे यार इसको तो काटने का ही मन नहीं कर रहा, ऐसा लग रहा है <laughs> कुछ और रखा है इसको काटने में ही ये तो खराब हो जाएगा। जैसे कि देखो देखो एक इसका पीस काट लेते हैं और एक अब इसका पीस काट लेते हैं।
ठीक है, अभी सबसे पहले टेस्ट करते हैं इसको। मेरी बात पे विश्वास करना, जो भी बोलूँगा सच बोलूँगा, मतलब कि पपीते पे हाथ रख के कह रहा हूँ, जो भी बोलूँगा सच बोलूँगा, मन से कुछ भी नहीं बोलूँगा। जो भी रियल टेस्ट होगा या फिर जो भी चीज़ें होगी वो आपके सामने बिल्कुल हूबहू बताऊँगा, ताकि आपको इनके पीछे का बीच का जो डिफरेंस है वो पता पड़ जाए, ठीक है। और एक चीज़ और बता दूँ आपको, कभी भी पपीते को ऐसे काट के खाने में मज़ा नहीं आता, ऐसे छिलका उतार दिया और फिर अपन खा रहे हैं। पपीते को ऐसे खाना चाहिए। ठीक है, मीठा तो है। हम्म, सिर्फ ये जो रेड वाला हिस्सा था ना गाइस, ये मीठा है। इधर ये जो येलो कलर, येलो जैसा हिस्सा है ना, ये वाला, ये मीठा नहीं है, ये बिल्कुल भी मीठा नहीं है। तो इसका टेस्ट तो ऐसा लग रहा है जैसे कि मीठा तो है, पपीते का टेस्ट भी आ रहा है, लेकिन थोड़ा सा ऐसा लग रहा है जैसे कि मतलब <laughs> सड़ गया हो या फिर ऐसा कुछ, ठीक है। अभी इसे टेस्ट करते हैं। कच्चा है लेकिन इससे है ना बहुत ज़्यादा मीठा है। क्या रवि को बुलाना, रवि बताएगा, ठीक है। देखो कच्चा है ये लेकिन मीठा है। रवि इधर आ, ले मैं तेरे को पपीता खिलाता हूँ, ठीक है।
हाँ।
तेरे को है ना टेस्ट डिफरेंस करके बताना है, ठीक है। ये है बाजार से खरीदा है, पका देख के मैंने देखा था, जो, जो सबसे ज़्यादा पका हुआ है वो यही था, ठीक है। थोड़ा नीचे बैठ जा ताकि ऑडियंस को दिख जाए, है ना। तो इसे खा, जो भी तेरे को लगे ना बिल्कुल सच सच बताइए, खा। कैसा है?
काफ़ी लपलपा है।
<laughs> लप लप मतलब हल्का ऐसा लग रहा है सड़ गया हो जैसा टाइप है ना।
सड़ गया ऐसा है।
हम्म।
मीठा नहीं है बिल्कुल।
मीठा नहीं है ना, देख यहाँ से खा मीठा नहीं लगेगा, जबकि इस ऑरेंज वाले हिस्से को खा मीठा लगेगा, हल्का हल्का सा लगा मीठा है, है ना।
नहीं। हम्म ये मीठा है।
ये मीठा है यहाँ से। अभी है ना एक काम कर, ये देख, ये है जिसे हमने कि कच्चा तोड़ा है, ये पका हुआ नहीं है, ये हरा है, कच्चा तोड़ा अपन ने जो तोड़ी थी ना छोटी सी, ये वो वाली है।
हम्म। हाँ हाँ।
देख दूध निकल रहा है अभी भी। अभी इसे टेस्ट करके बता ये कैसा है, इसमें और इसमें कितना फर्क है?
हम्म। मीठा। एक तो ये लपलपा नहीं है।
<laughs> लप लपा नहीं, ठीक ठीक है।
खाने में खाने में आ रहा है बिल्कुल खाने में आ रहा है ये और
और जल्दी बता, वीडियो लंबी हो रही है।
इसके अभी बीज इसके बीज भी हैं।
अरे लंबी हो रही है, जल्दी बता।
मीठा है मीठा है मेन चीज़ मीठा है मीठा है।
मीठा है ना? <laughs> बस ठीक है। तो गाइस क्लियरली अरे कलर से देख लो यार, पता पड़ गया, ठीक है।
हम्म।
अब इससे टेस्ट करते हैं, ठीक है। इससे टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ। ये अलग ब्रीड का है, कलर भले ही इसका थोड़ा येलो टाइप का हो, लेकिन भाई शक्कर है, सच बता रहा हूँ गाइस, शक्कर है, शक्कर। हम्म, यहाँ से खाओ, यहाँ से खाओ, कहीं से भी खाओ, पूरा शक्कर है, सच बता रहा हूँ, बहुत ज्यादा मीठा है।
अब सोचो पूरा पक जाता तो कितना ज़्यादा। अब देख ये कच्चा है और ये इसको खा के देख, ये लपलपा भी नहीं है और कच्चा भी नहीं है।
हम्म।
इसको खाने पे तेरे को एक अलग ही एहसास होगा और तुझे लगेगा कि अपन ने सच में पपीता खाया है। इसके घर पे भी पेड़ नहीं है, ये भी बाजार से ही खाता है, ठीक है, खा के बता ये कैसा है?
हम्म।
है एक नंबर।
ये बढ़िया सब चीज़ों में।
<laughs> तो गाइज ये था डिफरेंस बाजार से खरीदे हुए पपीते फ्रूट के बीच में और एक रियल जो हैंड टू हैंड पेड़ से तोड़े हुए के बीच के अंदर का फर्क। रियल चीज़ खानी हो ना तो कोशिश करो, अगर अपने आसपास में कोई किसान है या कोई फार्मर है, उसके खेत पे कुछ सब्जी है या फिर कुछ फ्रूट्स है, सीधे वहां पे जाओ, उससे बोलो कि भैया तोड़ के दे दे। इससे दो फायदे होंगे, आपको अच्छी चीज़ खाने को मिलेगी और उसका इनडायरेक्टली सीधा सीधा बेनिफिट किसान को मिल जाएगा। बीच के जो बिचौलिए होते हैं ना बहुत सारे, उन्हें उनको पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे मेन फ़ायदा तो ये होगा। तो गाइज ये था डिफरेंस। तो गाइज यार I hope ये वीडियो आपको अच्छी ज़रूर लगी होगी। यार ये देखने में ही सड़े हुए लग रहे हैं अभी और ये कितने ज़्यादा फ्रेश लग रहे हैं। तो मैं इन्हें ख़त्म करता हूँ। ऐसी बात नहीं इन्हें नहीं खाएंगे, खाने लायक नहीं, खाने लायक तो है, लेकिन बस फ्रेशनेस की बात है, ठीक है। मैं किसी भी की बुराई नहीं कर रहा, खाने लायक है चीज़ है, लेकिन फ्रेश अगर अपन खा सकते हैं तो कोशिश फ्रेश की करनी चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही, हम मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। भाई इतना मीठा है कि मेरे हाथ चिप चिप करने लग गए इससे और इस वाले से। मतलब ये कैसा लपलपा लपलपा। बाय।